और इस वक्त एक ब्रेकिंग न्यूज आपको बता दे महाराश्ट्य के ठाने में मीरा रोट में रविवार रात को हुई हिल्सा में महाराश्ट्य सरकार ने आक्शन ले लिया है इस हिंसक जड़प में कई लोग जख्मी भी हुए है लेकिन आप पुलिस को ये कह दिया गया है कि कड़ा एक्शन लिया जाए और पूरी अरकत में इस वक्त पुलिस की टीम दिखाई दे रही है तेरा लोगों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है उनसे अब पूर्शाच की जा रही है अब इसके पीछे की हिस्ट्री क्या रही होगी क्या ये सोची समझी साजिश की तहट किया गया और कितने लोग इस हिंसा में शामिल रहे हैं इस सब कुछ इस वक्त खंगाला जा रहा है और CCTV की मदद ली जा रहा है ये तस्वीर इस वक्त आपके TV स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं जब यहाँ पर हिंसा हुई थी इसी के आधार पर 13 लोगों की गिरफतारी भी हो चुकी है तो बड़ी खबर और तस्वीर इस से जुड़ी हुई जो है वो आपको हम दिखा रहे हैं मीरा रोट पर कल हिंसा जड़ब हुई थी कई लोग जखमी हुए थे अब CCTV फुटेच की मदद पुलिस लेती भी दिखाई दे रहे हैं लोगों को चिन्नित किया जाने का काम किया जा रहा है तेरा लोगों की गिरफतारी हो चुकी है लेकिन अभी बहुत से ऐसे लोग है जो है CCTV की मदद से और पकड़े जाना बाकी है हिंसक जड़ाप और अब उसके बाद ये कह दिया गया है मुख्यमंत्री की तरफ से भी कि कठोर से कठोर अक्शन अब लिया जाए पुलिस ने जहां भी ये तोड़ फोड हुई थी जिन लोगों ने तोड़ फोड की थी उस पूरे एरिये को पुलिस ने कॉड़न आफ कर दिया है और पुलिस किसी को भी अंदर जाने नहीं दे रही है कोरकि जो लोग जो बंजारे कम्यूटी की लोग ते जो लोग महां रहे रहते हैं सिफ उन्हीं को जाने की परमिशन है पास में जो गारे खड़ी हैं वहाँ पर काफी ज़्यादा तोड़ फोड की गई हैं साथी साथ जम कर पत्थरबाजी हुई है और देख सकते कि सड़कों पर जो पत्थर है वो अभी भी पड़े हुए हैं और जितनी गारिया यहाँ पर खड़ी थी वहाँ पर जम कर तोड़ फोड़ हुई है मुबई से सेटे मीरा भाइंदर में श्री राम प्रान प्रतिष्टा के समय और उसी दिन महौल बिगारने की कोशिस की गई दो गुट आपस में भिड़ गए बताय जा रहा है कि स्री राम प्रान प्रतिष्टा के दोरान जब रत यासरा निकली जा रहे थी तभी एक गुट ने उधर पत्थरबाजी शुरू की और उसके बाद महौल काफी जादा ब लोगों को ग्रफ्टार किया गया है जो भी इंसडेंस हो आपको बताना चाहता हूं और दूसरी मेरी अपील है कि आप सब लोग करेंगे तो यह शहर में आज तक ऐसा को भी वहा नहीं है मेरी सबसे अपील है कि आपने शांती बनाए के रखे और सब लोग अपना अपना जो भुस्तों करना ही या जो भी अपना कार्य है और वहीं अकेले मीरा रोड में ही इस तरह की तोड़फोर नहीं हुई थी और वही सोलापूर में शोबा यात्रा में पत्थर बाजी की गई है इस पूरी गटा में चार से पांच लोगों के जखमी होने की खबर मिल रही है तस्मीरा आपके सामने है तो अलग-अलग इलाखों में किस तरह से जब यात्रा निकाली गई शोबा यात्रा निकाली गई बाइक रैली निकाली गई तो बहा पर तोड़ फोर और इंसा हुई है को बहा हुई तो